ਕਿਸਾਨੀ ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਜੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਵਕਤ ਸੰਗਰੂਰ ਦੇ ਮਹਿਲਾ ਚੌਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਆ ਤੇ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਲੈਣ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ, ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਬਾਰਡਰ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਹੈਗੇ ਨੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਆਏ ਨੇ। ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅ, ਹਰ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਦਦ ਅਸੀਂ 2020 ਦੇ ਵਾਂਗ ਦੇਵਾਂਗੇ ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਇੱਕ ਮੰਚ ਦੇ ਉੱਪਰ ਰਲ ਕੇ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜੰਗ ਲੜੀ ਜਾਊਗੀ ਜਿਵੇਂ ਕਿ 2020 ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜੰਗ ਲੜੀ ਗਈ ਸੀ। ਤਾਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਕਿ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਇਸ ਵਕਤ ਮਹਿਲਾ ਚੌਂਕ ਦੀ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਟਰਾਲੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਕਿ ਤਕਰੀਬਨ ਤਕਰੀਬਨ 1500 ਦੇ ਲਗਭਗ ਜਿਹੜੀ ਟਰਾਲੀ ਆ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੀ ਹੋਈ ਹੋਈ ਆ। ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਇਕੱਠਾ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਕਾਫਲਾ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਬਾਰਡਰਾਂ ਵੱਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਥੇ ਕੂਚ ਕੀਤਾ ਜਾਊਗਾ। ਅ, सर, कहाँ से आए हैं, कौन सी आपकी किसान जथेबंदी है और कितनी गिनती में आप लोग यहाँ पे पहुँचे हैं?
देखिए, हम पानीपत जिले के गांव नौल्था से आए हैं। हमारी यूनियन का नाम भारतीय किसान नौजवान यूनियन है और लगभग हमारे हरियाणा के लगभग हर एक ज़िले से हमारे साथी काफ़ी संख्या में यहाँ पहुँचे हैं।
किस तरीके से देखते हो, आप पंजाब में आए हो, पंजाब में आने का कारण क्या है और क्या किसानों को बोल रहे हो, किस तरीके की मदद है या किस तरीके की लड़ाई होगी?
देखिए, आज देश में एक दूसरा आज़ादी का आंदोलन चला है। इस देश के किसान और मजदूरों को जो इतने दिनों से देश आज़ादी के बाद शोषण को सहते आ रहे थे, आज एक मौका मिला है कि क्यों ना हम अपने हक और अधिकारों के लिए लड़ें और हक और अधिकारों के लिए लड़े ही ना, जो सरकारें हमारा इतने सालों से शोषण करती आ रही हैं, जो हमारी फसलों के भाव को लूट रही हैं, तो हमारा भी ये दायित्व बनता है कि अब हम जाकर उन सरकारों से अपने जो अधिकार हैं वो लें और हम अपने पंजाब वाले भाइयों के, देखिए ये किसी एक दे, जो हमारी मांगे हैं, जो हम आज आंदोलन के लिए यहाँ पहुँचे हैं, ये पहली बात तो अकेले पंजाब का आंदोलन नहीं, ना अकेले हरियाणा का आंदोलन, ये पूरे देश के किसानों का आंदोलन है, क्योंकि एमएसपी पूरे देश के किसानों को चाहिए। जो आज देश के किसान बिना उनकी फसलों के भाव मरते जा रहे हैं, वो ये नहीं है कि अकेले हरियाणा और पंजाब के मरते जा रहे हैं, वो पूरे देश के किसान मरते जा रहे हैं। उनके ऊपर इतना कर्ज बढ़ चुका है उनकी फसलों के भाव ना मिलने के कारण। तो अब अगर नहीं लड़ेंगे तो सीधी सी बात है, मरना तो वैसे भी है। तो
मनोज जी, चैलेंज कैसे देखते हो? हरियाणा सरकार ने, हरियाणा पुलिस ने 2020 से डबल ट्रिपल जो बैरिकेडिंग कर दी है। पिछली बार अकेले पत्थर लगाए थे, इस बार पत्थरों में सरिये वेल्डिंग करके सीमेंट डाल के पक्का काम कर दिया है। तो किस तरीके से देखते हो पंजाब में आने का असली मकसद क्या है आपका?
देखिए, पंजाब में आने का मकसद यही है कि हम अपने पंजाब वाले भाइयों को उनके आगे रह के उनको साथ लेके हरियाणा पहुंचे और हरियाणा के साथ साथ चलते हुए हम अपने जितने भी हमारे हरियाणा के साथी मिलकर दिल्ली पहुंचे। सरकार कितनी तैयारियां कर ले, कोई दिक्कत नहीं है। हमारी भी तैयारियां, अगर सरकार ने तीन गुना तैयारियां की है तो हमने भी नौ गुना तैयारियां कर रखी है। पिछली बार जब आंदोलन चला तो लगभग हरियाणा का मुश्किल से पाँच या सात परसेंट किसान जागरूक था जब यहाँ से आंदोलन पार हुआ। बाद में आंदोलन जचने के बाद हमें आंदोलन को समझने का और उससे जुड़ने का मौका मिला। लेकिन अब की बार हरियाणा के गांव-गांव में पूरी लहर है, वो बढ़ चढ़कर आंदोलन के लिए ये तैयार हैं। हर एक गांव से ट्राली अब की बार तैयार हो चुकी हैं और आंदोलन पिछले आंदोलन से 5 गुना बड़ा होगा। सरकार से हम तो ये आग्रह करते हैं कि थोड़ी तैयारियां और बढ़ाइए, हमें भी मजा आए ताकि दिल्ली जाने में अगर संघर्ष ना होगा तो बिना संघर्ष के मजा कैसा।
तो सड़कें तो पूरी ब्लॉक कर दी हैं, पूरे सीमेंट, पूरे हर एक चीज़, तो उस तरीके को कैसे देखते हो? और साइडों पे जगह बनाई जाएगी या उन्हीं सड़कों में से जाया जाएगा?
देखिए, ये तो पहली बात तो किसी सरकार को अनुमति नहीं है कि वो देश की सड़कों को रोक के, अ, देश के आम किसान, मजदूर या आम जनता को परेशान करे। भाई हमारा जो अधिकार है वो संविधान ने दिया कि हम इस देश में शांतिपूर्ण आंदोलन लड़ सकते हैं, लेकिन सरकार इस तरह रास्ता रोककर इस तरह से एक तानाशाही रवैया अपनाती है तो हम तो ये मानते हैं कि वो लोकतंत्र की हत्या कर रही है।
तो आप फिर कौन सा तरीका यूज़ करेंगे जो पहले बताया था आपने?
देखिए, हम तो शांतिपूर्ण तरीके से जाएंगे ना, हमारा सरकार से कोई टकराने की मंशा है ना हम चाहते कि सरकार की हमारी कोई झड़प हो, क्योंकि जो सरकार ने जिन लोगों को खड़ा किया वो भी तो हमारे भाई हैं, वो भी तो किसान मजदूर के बच्चे हैं।
मनोज जी, टकराव तो ट-, ट-, टकराव तो होगा ना, सड़कें तो बंद कर ली, फिर जाएंगे कैसे? ट्रक टकराव तो सामने है बिल्कुल।
देखिए, सड़कें बंद कर दी तो पहली बात तो हम बैरिकेड तोड़ेंगे। अगर सरकार बैरिकेड नहीं तोड़ने देगी या कुछ और तरह के वो करेगी तो हमारे खेत हैं, हम पंजाब वाले भाइयों के लिए अपने खेतों से रास्ता खोल देंगे। हमारे खेतों से गुजर कर क्या बात है, कोई दिक्कत नहीं। हमारे ट्रैक्टर वैसे भी खेतों में दौड़ते हैं तो एक दिन और सही खेतों में से दौड़ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं हमें।
तो बिल्कुल साथ मिल के चलेंगे।
बिल्कुल साथ नहीं मिलके चलेंगे, बल्कि पंजाब वाले भाइयों के आगे चलेंगे और अपने पंजाब वाले भाइयों को कहेंगे कि आप थोड़ा सा सुरक्षित होकर चले। जो हरियाणा सरकार टकराएगी हमसे टकराए पहले, हम तैयार हैं पूरी तरह।
ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਸਾਥੀ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਥੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਰਣ ਸਿੰਘ ਚੱਠਾ ਜੀ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਹੋ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਇਕੱਠ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਥੇ ਹੈਗਾ, ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਕਿਸਾਨ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਟਰਾਲੀਆਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ, ਕਿਹੜੀ ਰਣਨੀਤੀ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਵਧਣਾ ਹੁਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਤਾਂ ਹਰਿਆਣਾ ਵਾਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈਣ ਆਏ ਨੇ ਖੁਦ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ।
ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਇੱਥੇ ਸਾਡੀਆਂ ਅ, ਸ਼ਾਮ ਰਾਤ ਦੀਆਂ ਟਰਾਲੀਆਂ ਆਉਣ ਲੱਗੀਆਂ, 1500 ਟਰਾਲੀ ਸਾਡੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਤੇ 1000 1500 ਟਰਾਲੀ ਸਾਡੀ ਪਿੱਛੇ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਕੋਈ ਬਰਨਾਲੇ ਆ ਗਏ, ਕੋਈ ਮੋਗੇ, ਕੋਈ ਬਠਿੰਡੇ ਆ ਗਏ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨ ਇੱਥੇ ਟਰ- ਟਰਾਲੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਤਾਂ ਕੱਲੀ ਬੀਕੇ ਜੋ ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਿੱਧੂਪੁਰ ਦੀ 2500 ਤਿੰਨ ਟਰਾ- 3000 ਟਰਾਲੀ ਅਸੀਂ ਕ- ਇੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਸਵੇਰੇ ਤੇ ਦਿੱਲੀ ਵੱਲ ਨੂੰ ਕੂਚ ਕਰਾਂਗੇ।
ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਗੱਲ ਉਹੀ ਦੀ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਆ, ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬੈਰੀਕੇਡਿੰਗ ਪੱਕੇ ਕਰ ਰਹੀ ਆ, ਸੀਮਿੰਟ ਪਾ ਰਹੀ ਆ, ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈਣ ਆਏ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੁਦ ਹਰ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਰਸਤਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦਿਖਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ। ਇਹ ਗੱਲ ਕੀ- ਕਹੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੋਕਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦੋਨੇ ਪਾਸਿਓਂ ਹਮਲਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਬੈਰੀਕੇਡ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਆਉਣਗੇ ਤੇ, ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਉਹ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਗੇ। ਇਹ ਵੀ ਸਾਫ਼-ਸਾਫ਼ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕਹਿਤਾ ਕਿ ਅਗਰ ਸੜਕਾਂ ਰੋਕਣਗੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਡੇ ਖੇਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਰਸਤੇ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣਗੇ। ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਉਹ ਅੱਗੇ ਜਾਣਗੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਆਉਣਗੇ। ਤਾਂ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵਕਤ ਇੱਥੇ ਕਿਸਾਨ ਜਮ੍ਹਾਂ ਨੇ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਟਰਾਲੀਆਂ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਤਾਂ ਇੱਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਕਾਫਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਰਲ ਕੇ ਹੁਣ ਇਸ ਵਾਰ ਟਿੱਕਰੀ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਵੱਲ ਜਾਊਗਾ ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਾ ਕੇ ਬਾਰਡਰ ਨੂੰ ਅ, ਜਿਹੜਾ ਪਾਰ ਕਰਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਫੈਸਲਾ ਉਹ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਮਹਿਲਾਂ ਚੌਂਕ ਤੋਂ ਚਰਨਜੀਤ ਕੌਸ਼ਲ, News18 Punjab.